नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे AIIMS BSc nursing and paramedical के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट रहेगी। तो आप अपने काउंसलिंग से पहले ही इन डॉक्यूमेंट्स को तैयार रखिए, जिससे कि आपकी एडमिशन के टाइम पे किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आपके सामने नहीं आए। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाइए, इससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे बात करें कि आपके जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, सारे के सारे आपके पास में ओरिजिनल फॉर्मेट में होने चाहिए। अगर सबसे पहले बात किया जाए तो एडमिट कार्ड जो आपका एम्स का आपने एंट्रेंस एग्जाम दिया था पैरामेडिकल और बीएससी नर्सिंग दोनों का, तो ओरिजिनल फॉर्मेट में आपके पास में एडमिट कार्ड होना चाहिए। फर्स्ट डॉक्यूमेंट आपका ये है। सेकंड है आपका जो टेंथ की मार्कशीट है वो और ट्वेल्थ की मार्कशीट, दोनों की मार्कशीट आपके पास में होनी चाहिए। साथ ही अगर आपका मार्कशीट और सर्टिफिकेट अगर अलग-अलग है तो आपका दोनों की ज़रूरत रहेगी। जैसे टेंथ की मार्कशीट अलग होती है, टेंथ की सर्टिफिकेट अलग होता है, तो दोनों आपकी टेंथ की वो ज़रूरी है और ट्वेल्थ का भी सेम वही आपका ज़रूरी रहेगा। लेकिन अभी काफ़ी सारे स्टेट्स में जैसे स्टेट बोर्ड्स के द्वारा टेंथ और ट्वेल्थ का दोनों कंबाइंड में ही प्रोवाइड किया जाने लगा है, तो आप एक बार चेक कर लीजिए कि आपका टेंथ का या ट्वेल्थ का कंबाइंड में है या अलग-अलग है। अगर अलग-अलग है तो आपको दोनों की रिक्वायर्ड रहेगी, सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों की। जिसमें कि आपकी जो टेंथ की मार्कशीट है वो इसलिए ली जाती है कि जिसमें आपका जो डेट ऑफ बर्थ रहती है एप्लीकेंट की, तो वो उस डेट ऑफ बर्थ के बेसिस पे ही आपकी जो आगे प्रोसेस वो कंप्लीट की जाती है। नेक्स्ट आपकी ये डिग्री, ये जो डिग्री है प्रोविजनल जो पासिंग सर्टिफिकेट है, ये पोस्ट बेसिक बीएससी या एमएससी नर्सिंग के लिए है, तो ये बीएससी नर्सिंग या पैरामेडिकल के लिए नहीं है। आपको एडमिट कार्ड हो गया, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट और जो सर्टिफिकेट है वो। नेक्स्ट आपका जो डिटेल मार्कशीट है, जैसे पंजाब में डिटेल मार्कशीट के नाम से ही जाना जाता है, तो उसमें आपकी मार्कशीट भी रहती है और आपका सर्टिफिकेट भी रहता है, तो उसे ही डिटेल मार्कशीट कहते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए माइग्रेशन सर्टिफिकेट। तो ये माइग्रेशन सर्टिफिकेट है, ये आपके पास में होना चाहिए, जिसे ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट भी कहते हैं। तो ये माइग्रेशन सर्टिफिकेट है वो आपका आपने जिस स्कूल से पास आउट किया है वहाँ से होना आपके पास में आवश्यक है। अगर आप किसी कॉलेज से बीएससी कोर्सेज कर रहे हैं या कोई भी कोर्स कर रहे हैं और आपका कोर्स कंप्लीट हो चुका है तो आप वहाँ से भी माइग्रेशन सर्टिफिकेट ले सकते हैं। साथ ही माइग्रेशन सर्टिफिकेट के साथ साथ में अगर आप बीएससी कोर्स कर रहे हैं और ऑनगोइंग है तो आपको एनओसी उसकी ज़रूरी रहेगी। आप जिस भी कॉलेज से कर रहे हैं आप अपना कोर्स, तो एनओसी जिसे नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट कहा जाता है, तो वो उस कॉलेज का आपके पास में ज़रूरी होना चाहिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है, ये जो गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं या प्राइवेट स्टेट प्राइवेट जॉब कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये एनओसी दिया गया। साथ ही जो कैंडिडेट कोर्स कर रहे हैं तो उनके लिए भी एनओसी ज़रूरी है।
जो फिजिकल हैंडीकेप है तो उनके लिए जो ऑथराइज मेडिकल बोर्ड है तो उसका आपके पास में फिजिकल डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बना हुआ होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने कहीं भी किसी भी हॉस्पिटल से आपने अपना जो फिजिकल डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट वो बनवा लिया है। जो कुछ सेंटर के द्वारा अप्रूव्ड सेंटर हैं, जो ऑथराइज मेडिकल बोर्ड हैं, उन्हीं के द्वारा बना होना चाहिए। तो ही आप जो फिजिकल डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है उसके बेसिस पे आप फिजिकल हैंडीकेप का रिजर्वेशन ले सकते हैं। नेक्स्ट आपका कास्ट सर्टिफिकेट। तो ये कास्ट सर्टिफिकेट से रिलेटेड मैंने आपको ऑलरेडी वीडियोस बता रखे हैं, जिनमें आपका S C S T O B C non creamy layer, O B C non creamy layer है और ई डब्ल्यू एस, ये अपना जो सर्टिफिकेट है सेंट्रल का बना हुआ होना चाहिए, स्टेट का नहीं चलेगा, वैलिड नहीं रहेगा वो। अगर आपका आपने एप्लीकेशन फॉर्म में ये कैटेगरीज फिल कर रखी है और आपके पास में सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको एज ए जनरल कैटेगरी में आपको काउंट किया जाएगा और उसी बेसिस पे जो मेरिट रहेगी जनरल की, और अगर आप वो मेरिट अचीव कर रहे हैं, उतने मार्क्स बन रहे हैं, तो आपको जनरल कैटेगरी के अंतर्गत आपको सीट अलॉट कर दी जाएगी। और अगर आप एस सी एस टी आपने फिल कर रखी है, सर्टिफिकेट नहीं है, तो आपको फिर इसमें एस सी एस टी में काउंट नहीं किया जाएगा। अब ये सर्टिफिकेट कब से कब तक का वैलिड है, मैंने ऑलरेडी वीडियो में डेट बता रखी है। जो इसकी वैलिड डेट है, लास्ट डेट है, वो अट्ठाईस बारह आपकी जो एग्ज़ाम डेट थी 2021, लास्ट डेट इससे पहले आपका बना हुआ होना चाहिए तो वैलिड रहेगा। और इसकी जो पहले की स्टार्टिंग डेट है वो आप वीडियो में देख लीजिए, एम्स की प्लेलिस्ट बना रखी है तो उसमें आपको डिटेल्स में बता रखा है। और आपका जैसे काफ़ी सारे कैंडिडेट को स्टेट और सेंटर में कन्फ्यूज़न है, तो आपके जो कास्ट सर्टिफिकेट है उसमें बिल्कुल क्लियरली मेंशन होगा, नीचे नोटिस ऐसे नोट लिखा हुआ रहेगा कि ये सर्टिफिकेट है वो केंद्र के द्वारा जारी जो नौकरी है या किस कहीं भी किसी भी इंस्टीट्यूट में एडमिशन के लिए केंद्र के द्वारा जारी किसी भी इंस्टीट्यूट में या सरकारी नौकरी के लिए वैलिड रहेगा। तो इस तरीके से वहाँ हिंदी और English दोनों में लिखा रहेगा, तो आप अच्छे से उसको चेक कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको कोई कन्फ्यूजन रहती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट करके और वहाँ आपका जो सर्टिफिकेट उसका स्क्रीनशॉट सेंड करके वहाँ से भी आप कंफर्म कर सकते हैं कि आपका स्टेट का है या आपका सेंट्रल का है। तो ये डॉक्यूमेंट आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि अगर आपके पास में आपके डॉक्यूमेंट्स नहीं है, सपोज that कि आपका एडमिशन हो गया, आपको सीट अलॉट हो गई, लेकिन आपके पास में आपके डॉक्यूमेंट्स नहीं है, तो उस केस में आपका क्या होगा। तो अगर आपके सीट अलॉट हो चुकी है और आप कॉलेज में रिपोर्टिंग करवाना चाहते हैं और उस टाइम पे आपके पास में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं है, तो उस केस में दोस्तों आप अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की जगह आपको जो डीडी बनवानी रहेगी वो डीडी रहेगी आपकी एक लाख रुपए की, एज ए सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको करवानी रहेगी। और ये सिक्योरिटी डिपॉजिट है, जब आप अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो वापस आप सबमिट करवा देते हैं कॉलेज में, तो आपको वन लाख रुपीज़ है वो वापस ये आपको रिफंड कर दिए जाते हैं। और ये आपको विद इन फाइव डेज़ में ही करनी होती है ये प्रोसेस। तो आपके पास में फाइव पाँच दिन का आपको जो एक्स्ट्रा टाइम मिल जाता है। तो आप इस समस्या से बचने के लिए आप पहले ही जब आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो उससे पहले ही अपने सारे डॉक्यूमेंट्स आप अपने प्रिपेयर रखिए, जिससे कि आपको किसी भी तरह की कोई असुविधा नहीं हो। और इसमें जो काफ़ी सारे स्ट्रिक्ट रूल्स भी दिए गए हैं तो उनसे रिलेटेड मैं आपको एक सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा कि आपको जैसे कि अगर आप कोर्स कर रहे हो और बीच में अगर आप लेफ्ट करते हो तो उसके लिए क्या प्रोसीजर है, क्या आगे प्रोसेस करना रहेगा, तो सारी जानकारी आपको हमारे चैनल पे मिलती रहेगी। और जैसे ही दोस्तों काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट होगी तो स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी वो प्रोवाइड करवा दी जाएगी, किस तरीके से आपको अपना जो सब्जेक्ट है पैरामेडिकल के लिए वो फिल करना है, कौन सी कॉलेज फिल करनी रहेगी, सीक्वेंस क्या रहेगा, जो टॉप कॉलेज कौन सी है एम्स की, किस किस सीक्वेंस में आपको फिल करना है, तो सारी जानकारी आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी कि आपके मार्क्स कितने हैं, उन मार्क्स के बेसिस पे आपको कौन कौन से जो एम्स हैं वो आपको सेलेक्ट करनी चाहिए, जिससे कि आपको ईजिली कॉलेज है वो अलॉट हो जाए। तो सारी जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट न्यू वीडियो में नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ में। बस आप अपने ये डॉक्यूमेंट रेडी रखिए जिससे कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं हो। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।